दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आज हरियाणा के एक प्रमुख ऐतिहासिक शहर पलवल के अंदर एक बड़ा हादसा हो गया। हादसा कुछ यूं हुआ कि पीएनजी गैस की पाइप लीकेज हुई, उस लीकेज से वहां विस्फोट हुआ और विस्फोट से चार दुकानों में आग लग गई। इस आग में एक व्यक्ति जिंदा जल गया। बहुत दर्दनाक घटना है और व्यवस्था, शासन व्यवस्था, कानून व्यवस्था, सरकारी व्यवस्था, इस सब पर यह सवालिया निशान भी है। मैं आपको बताऊं कि पिछले काफ़ी समय से, अगर पहले तो यही कह दें कि जैसे जैसे व्यक्ति सुविधा भोगी हो रहा है, जैसे जैसे सुविधाओं में इजाफा हो रहा है, वैसे वैसे ही हादसे और इस प्रकार की घटनाएं बढ़ रही हैं। एलपीजी यानी कि जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस होती है, रसोई गैस खासकर, जिससे आजकल गाड़ियां भी चलाई जाती हैं, एलपीजी की तर्ज पर अब पीएनजी का भी उपयोग बड़े पैमाने पर हो रहा है। पीएनजी आप माने तो उसके लिए पाइपलाइन बिछाई गई है और पीएनजी की जो गैस है, इसकी सप्लाई करने वाली जो कंपनी है वो अडानी कंपनी है। छोटे बड़े शहरों, कस्बों, आज और यहाँ तक कहें तो गांवों तक ये लाइन सप्लाई पहुँच रही है, घर घर तक, क्योंकि पाइपलाइन पहुँच जाती है तो उसको लोगों को भी लगता है कि उनको गैस का सिलेंडर लेने और उठाने की असुविधा नहीं होगी, उससे बचने के लिए वो कनेक्शन भी धड़ल्ले से हो रहे हैं। और अगर माने तो ये चल रही है व्यवस्था काफ़ी लंबे समय से कि सरकारी जो व्यवस्थाएं हैं, जो सरकारी उपक्रम हैं, उन पर जो पूंजीपति हैं, उद्योगपति हैं, कॉलोनाइज़र कह सकते हैं उनको, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, वो बढ़ जाते हैं। खैर, आज की जो घटना उस पर आपसे चर्चा कर रहा था और मैं बता रहा हूँ कि आपको बहुत दुखद घटना है। घटना की कुछ यूं है कि शहर की पुरानी भीड़ भाड़ भरी भरी रोड है, पुराना जीटी रोड कहते हैं उसको, शहर की जीवन रेखा मानी जा सकती है। पुराना जीटी रोड पर मोती कॉलोनी और लाला लाजपत राय पार्क है। लाला लाजपत राय पार्क और मोती कॉलोनी के बीच में कई दुकानें हैं और उसमें चार पांच दुकानें ऐसी हैं जिनमें खासकर इलेक्ट्रिक सामान है, बैटरी, इन्वर्टर, ये काम होता है। रिक्कू इन्वर्टर और बैटरी की दुकान वहाँ पर है। उनके सामने पीएनजी जो पाइपलाइन जा रही थी उसमें बताया जा रहा है कि अचानक से गैस लीकेज हो रही थी। कल भी वहाँ शाम को खुदाई चल रही थी, खुदाई के दौरान पानी निकल रहा था, संभवतः उस खुदाई में या तो लीकेज हुई और जेसीबी मशीन से बताया जा रहा है आज भी वहाँ पर खुदाई चल रही थी। उस खुदाई से बताते हैं वहाँ के जो प्रत्यक्षदर्शी हैं कि गैस लाइन, जो पीएनजी की गैस पाइपलाइन थी, वो लीक हुई और लीक होने पर वहाँ पर बहुत तेज़ जोरदार विस्फोट हुआ। दुकानदारों में अफरा तफरी मची, कुछ लोग भागे और कुछ लोग फंस गए। चार पांच लोग दुकानों के अंदर फंस गए।
चार दुकानें, जिनमें से दो बैटरी इन्वर्टर की दुकान है, एक चाय की दुकान है और एक दुकान और है, इनमें आग लग गई विस्फोट होने के साथ ही। और उस आग के जो आग जली, जो आग लगी, पहले नज़ारा देखिए आप कि वहाँ का नज़ारा क्या था जब वहाँ पर आग जल रही थी, जब वहाँ पर विस्फोट हुआ और विस्फोट के बाद जब आगजनी की घटना हुई और कितना विकराल रूप लिया उस आग ने, यानी कि तीसरी मंजिल तक, तीस फीट ऊपर तक उस आग की लपटें गई। पहले इसको देखिए, फिर मैं बताता हूँ प्रशासनिक लापरवाही, प्रशासनिक व्यवस्था क्या थी वहाँ पर। क्या अडानी की पीएनजी जो सप्लाई करने वाली कंपनी है, क्या उसके खिलाफ ये गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज नहीं होना चाहिए और इसके अंदर जो भी दोषी हो उन पर क्या एक्शन हो? पहले आप इस वीडियो को देखें। आप फुटेज में भी देख सकते हैं इस वीडियो को, किसके, किस प्रकार, किस कदर आग लगी हुई है। प्रत्यक्षदर्शी वहां के लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं और बता रहे थे कि अगर समय पर वहां पर फायर ब्रिगेड पहुंच जाए, ये सबसे बड़ी अव्यवस्था है, सबसे बड़ी लापरवाही है शासन प्रशासन की कि अगर वहां सूचना हुई थी और जिस जगह पर आग लगी है वहां से जो दमकल केंद्र है उसकी दूरी लगभग 700-800 मीटर से ज्यादा नहीं होगी, ज्यादा होगा तो एक किलोमीटर होगी। एक किलोमीटर तक अगर इस प्रकार की शहर के भरे बाजार के अंदर दिन दहाड़े दिन के समय आग लग रही है, जिसके लिए सैकड़ों लोग खड़े होकर वहां पर उसका वीडियो शूट कर रहे हैं अपने मोबाइल से, तो क्या शासन प्रशासन को और उनको कोई सूचना नहीं मिली होगी समय रहते हुए? बताया जा रहा है आग घंटों तक चली और जो आग की लपटें आप देख रहे हैं इसके अंदर कि किस प्रकार से तीसरी मंजिल तक आग की लपटें पहुंच रही हैं। चाय की दुकान चलाते हैं वहीं बीच में, मैंने आपको बताया चाय की दुकान चलाते थे, शिव विहार कॉलोनी के रहने वाले हैं हरिचंद सिंगला। इस भयानक हादसे में जो आगजनी हुई उसमें उनकी मौत हो गई, यानी कि वो उस आग में जिंदा जल गए। बहुत पीड़ा होती है इस प्रकार की खबरें बताते हुए भी और बहुत दुख होता है इस प्रकार की खबरें देखते हुए भी। इस घटना के अंदर जो लोग झुलसे उसके अंदर जेसीबी मशीन चालक भी है, दो दुकानदार भी हैं, एक दो और लोग भी हैं जो उस आग के अंदर झुलस गए और जिनका उपचार चल रहा है। फायर ब्रिगेड की बताया जा रहा है बाद में वहाँ पे तीन चार गाड़ियाँ पहुँची, लगभग डेढ़ से दो घंटे लगे उस आग को कानू काबू पाने में। सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि जो आग थी इतनी विकराल थी कि उस पर काबू पाने के लिए जो आग बुझाने के सिलेंडर होते हैं, फायर प्रिवेंशन सिलेंडर जो होते हैं, वो कामयाब नहीं हुए।
लोगों ने भी कोशिश की होगी और शासन प्रशासन ने, फायर ब्रिगेड ने भी कोशिश की होगी कि उनसे काबू किया जाए, लेकिन वो काबू नहीं आया उससे। मैं आपको बता रहा था कि आप जगह जगह देखें तो पीएनजी के लाइन बिछाई जा रही हैं और उसमें असुविधाएँ किस प्रकार से होती हैं, उसके अंदर जो तमाम फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं वो क्या हैं, वहाँ कोई दुर्घटना नहीं होगी इस बात की क्या श्योरिटी है, वहाँ पर व्यवस्थाएँ कैसी की जाती हैं। आप कई बार तो देखें तो जाते हुए देखेंगे कि जहाँ पीएनजी सप्लाई के लिए जो पाइपलाइन बिछाई जा रही है उसको ये कंपनी के लोग यूँ ही छोड़कर चले जाते हैं, गड्ढे छोड़कर चले जाते हैं। यहाँ आज ज़रूर कोई कमी रही होगी, उस कंपनी की का, का, कोई ना कोई कमी रही होगी जिससे कि वो पाइपलाइन लीकेज हुई। और अगर ज़रूरत पड़ रही थी वहाँ खुदाई करने की, अगर जेसीबी थी और सबको पता है कि यहाँ पर ये लाइन बिछी हुई है, तो फिर कंपनी के लोग वहाँ क्यों नहीं थे? और अगर कंपनी के लोग थे तो फिर उनमें ऐसा कोई हादसा ना बच हो, इस प्रकार का प्रशिक्षण नहीं था या उनके पास कोई इसकी जानकारी नहीं थी। घटना पर पलवल के जिले के डीसी भी पहुंचे, हरीश कुमार वशिष्ठ, पुलिस अधीक्षक चंद्रमोहन भी पहुंचे, एसडीएम भी पहुंची, एसडीएम ज्योति हैं पलवल में, सभी गए। पीएनजी गैस सप्लाई करने वालों से अब बात भी होंगी। अभी तक ये स्पष्ट नहीं हुआ कि किसी के खिलाफ पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है या नहीं की। पलवल के जो विधायक हैं, हरियाणा के खेल मंत्री, हरियाणा के युवा जो नेता हैं, उन्होंने सोशल मीडिया Facebook पर इस घटना पर अफसोस जाहिर भी किया है। उन्होंने कहा है कि ये घटना बहुत दिल दहला देने वाली है। सोशल मीडिया पर उनकी पोस्ट है जिसमें वो कह रहे हैं कि ये घटना दिल दहला देने वाली है और इस प्रकार की घटना जो बीच बाज़ार में हुई है ये बहुत सोचने को मजबूर करती है। इसके साथ साथ ही कह भी रहे हैं कि इस पर सख्त एक्शन होगा। बात वहीं आ जाती है। एक तो मैंने जो बताया कि सुविधा भोगी समाज जिस प्रकार से बन रहा है, जैसे जैसे सुविधाएं बढ़ रही हैं उस हिसाब से इस प्रकार के हादसे बढ़ते हैं। और सुविधाएं देने वाली जो कंपनियां हैं, जो भारी भरकम सरकार से और उपभोक्ताओं से जिनकी डील होती हैं, जो मोटा उसका शुल्क लेती हैं और जो अपने खजाने भरने के जो काम करती हैं, लेकिन कई बार ऐसे मौके आए हैं कि जब देखा जाता है कि वो लोग व्यवस्था पर ध्यान नहीं देते, उनका ध्यान नहीं होता कि जहाँ पर वो काम कर रहे हैं, जिस प्रकार का वो कार्य दे रहे हैं, सेवाएं दे रहे हैं, उसके अंदर कोई खामी तो नहीं है। और अगर मैं ये कहूँ कि आनन फानन में उनको शुरू कर दिया जाता है ताकि फाइनेंस की बात है वो सब कुछ ठीक रहे, उनका खजाने, उनका वित्त जो प्रबंधन है वो ठीक चलता रहे। और आज की इस घटना को अगर माने तो बड़ी लापरवाही मानी जा सकती है, बड़ी लापरवाही कही जा सकती है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि क्या इस घटना की किस लेवल पर जांच होगी, इसके लिए किसको दोषी माना जाएगा। मैं आपसे जो कह रहा था कि इसकी गंभीर और गहन अगर जांच हो और साथ साथ ही अगर जो कंपनी है, खासकर जिस कंपनी ने पीएनजी लाइन बिछा रखी है, अडानी कंपनी, अडानी ग्रुप का है, तो जिम्मेदार लोगों पर गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज होना चाहिए। जिन दुकानों में आग लगी, उनके जिनका नुकसान हुआ, जो, जो माल की क्षति हुई, उसकी पूर्ति के लिए सरकारी तौर पर क्या व्यवस्था होगी, ये भी आने वाले दिनों में सामने आएगा। ये भी आने वाले दिनों में पता चलेगा कि उसके लिए क्या व्यवस्था की जाती है। लेकिन दोस्तों, जो प्रमुख सवाल है, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस घटना की इस लेवल पर जांच हो कि इसका दोषी सामने जरूर आए। जिस कंपनी ने, जो उपक्रम है अडानी कंपनी, जिसका ये पीएनजी उपक्रम है, इस पर गंभीर इसकी जांच होनी चाहिए और इसकी जिम्मेदारी तय की जानी चाहिए। अगर फायर ब्रिगेड वहाँ पर समय पर पहुँचती, मैं जो आपको बता रहा हूँ, अगर फायर ब्रिगेड वहाँ समय पर पहुँचती तो संभवतः इस हादसे को थोड़ा और जल्दी काबू पाया जा सकता, तो शायद जान माल की क्षति और कम होती या ना होती, खासकर जान क्षति बच सकती थी। इस पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए, देखा जाना चाहिए। अगर इसमें कोई लापरवाही है, अगर समय रहते ध्यान नहीं दिया गया तो इस पर भी एक्शन होना चाहिए। अगर फायर ब्रिगेड लेट हुई तो क्यों लेट हुई? दोस्तों, इस प्रकार की घटनाएं हमें आने वाले समय के लिए संकेत देती हैं। इस प्रकार के हादसे हमें आने वाले समय के लिए जागृत करते हैं कि हमें ध्यान देना होगा कि जिन व्यवस्थाओं के बीच हम रह रहे हैं उनमें किन प्रकार की खामियां हैं और आने वाले समय के लिए कहीं वो हमारी जान के दुश्मन तो नहीं बनेंगी। आज का ये हादसा वाकई बहुत दिल दुखा देने वाला है। Desh Rojana परिवार इस हादसे पर दुख जताता है और मृतक के परिवार के प्रति अपनी पूरी संवेदना जताता है। और इसके साथ साथ ही दोस्तों, आपके साथ एक सवाल भी है कि क्या इसके लिए अगर पीएनजी जो सप्लाई कंपनी है, जो मैं आपसे वीडियो के बीच में मैंने कई बार कहा, क्या आप भी हमारी इस बात से सहमत हैं कि उन पर तय किया जाए किसकी लापरवाही थी, किसका दोष था और उस पर फिर गैर इरादतन हत्या के प्रयास का मामला था, गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज हो, मृतक के परिवार को उचित मुआवजा मिले और जिन दुकानों के अंदर क्षति हुई है, जो व्यापारियों का नुकसान हुआ है, उनकी कंप्लीट संपूर्ण भरपाई हो, ये सरकार तय करे। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।